श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि 9 जून को रवि का पुष्य योग पड़ रहा है और बहुत ज्यादा पेरेंट्स, माँ बाप परेशान है ना अपने बच्चों को लेके। भैया हमारा बच्चा पढ़ने के लिए नहीं बैठता, उसका दिमाग कमजोर है, वो कोई भी चीजें याद करता है ना बहुत जल्दी भूलता है और परीक्षा में उसके अच्छे नंबर नहीं आते। तो ये वीडियो आपके लिए है जो कि पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। ये वही उपाय है जो पूज्य गुरु जी ने अपनी कथा में पान के पत्ते के ऊपर 3 नाम लिखने के लिए बताया था, ठीक है ना। बड़े ही विस्तार से समझाऊंगा कि वो नाम कौन से लिखने हैं, कौन सी चीजों से लिखना है, चढ़ाना कहां पे है और किसका नाम लेना है। इस सभी चीजों के लिए वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है ना। समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता दूं कि इस उपाय को हमेशा आप नहीं कर सकते, रवि के पुष्य योग के टाइम पे ही कर सकते हैं और रवि का पुष्य योग साल में सिर्फ 2 बार आता है और यह है दूसरा मौका, आपका आखिरी मौका है, ठीक है ना। समझेंगे। स्क्रीन पे आप सभी को पान का पत्ता दिख रहा है, मार्केट में जाना, उनसे एक पान का पत्ता लेना है ना। अब पान के पत्ते के साथ में आपको चाहिए होगा लाल चंदन या फिर पीला चंदन, दोनों में से कोई भी एक हो सकता है। उसका बहुत ही गाढ़ा सा पेस्ट बनाओगे, है ना। अब यहां पे पान के पत्ते के ऊपर आपको लिखना है, जिस तरफ ये पत्ता आपको दिख रहा है ये इसी पत्ते को बोलते हैं सीधा पान का पत्ता, ठीक है ना। तो उसी सीधे पान के पत्ते के ऊपर आपको पहला नाम लिखना होगा महादेव का। क्या लिखोगे? महादेव का, यहां पे इस तरीके से, ठीक है ना। दूसरा नाम आपको क्या लिखना है? मां पार्वती का नाम आपको लिखना होगा, ठीक है ना। दूसरा नाम मां पार्वती का। तीसरा नाम आपको कौन सा लिखना है? मां सरस्वती का नाम लिखना है। किसका? माता सरस्वती का। ये 3 नाम आपको लिखने हैं। अब कहोगे भैया हम, हमें इतना बड़ा पान का पत्ता नहीं मिलता कि हम तीनों नाम लिख पाएं, तो हम क्या करें? तो आपके पास में एक ऑप्शन और है, एक मौका आपके पास में और है। वो मौका कौन सा है सुनिएगा। आपको उस पर 3 बिंदी लगानी है। पहली बिंदी आप लगा सकते हो किसकी? महादेव के नाम की। दूसरी बिंदी आपको लगा देनी होगी मां पार्वती के नाम की और तीसरी बिंदी आपको लगा देनी है मां सरस्वती के नाम की। इन 3 बिंदियों को इस तरीके से लगाना और लगाने के बाद में फिर इस पान के पत्ते को उठाओ, एक तांबे के लोटे में जल भरो और पहुंच जाओ महादेव के शिवलिंग के पास में। चाहे ये उपाय अपने घर पे करो, मंदिर में करो, कहीं पे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। फेस रखना होगा उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन। सबसे पहला काम जो मैंने आपको एक तांबे के लोटे में जल दिखाया, वो महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए जल समर्पित करोगे। पहले जल चढ़ाएंगे ना। दूसरा काम, जो आपके पास में पान का पत्ता है ना, जो मैंने आपको दिखाया, 3 नाम लिखे हैं, जिस तरफ नाम लिखा हुआ है, यही मेरी बात बहुत ध्यान से सुनेंगे, जिस तरफ नाम आपने लिखा है सीधे पान के पत्ते के ऊपर, वो पान का पत्ता महादेव के शिवलिंग के ऊपर बिल्कुल सीधा सीधा, ताकि आप ऊपर से जब देखो तो तीनों नाम आपको लिखे हुए दिखाई ना दें। इस तरीके से आपको समर्पित करना है। हाथ जोड़ करके महादेव से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, हे शिव शंभू, हे भोलेनाथ, हमारा ये बच्चा है, वीक है, कमजोर है, पढ़ने में ठीक नहीं है, पढ़ने में इसका मन नहीं लगता, गलत संगति में है, आप इसे सुधार दें, आप इसे ठीक कर दें। इस तरीके से प्रार्थना करेंगे और चुपचाप अपने घर की तरफ जा सकते हैं। अब यहां पे आपके कुछ डाउट होंगे, वो समझाने की कोशिश करता हूं। जैसे देखो, कुछ लोग कहेंगे भैया क्या इस उपाय को हम अपने बच्चे से करा सकते हैं? अगर ये उपाय आप अपने बच्चे से कराओ तब तो बहुत अच्छी बात है। बच्चा नहीं करता है, जिद्दी है, तो जो माँ है जो पिता है वो इस उपाय को कर सकते हैं। दूसरा डाउट क्या है लोगों का कि भैया हमारे पास अगर मान लीजिए कि दो बच्चे हों या तीन बच्चे हों तो क्या हमको दो या तीन पान के पत्ते चढ़ाने हैं नाम लिख करके? तो इसका जवाब है नहीं, आपको एक ही बार पान के पत्ते को लेना है, एक ही बार तीनों नामों को लिखना है और तीनों बच्चों का नाम लेकर के महादेव से विनती करनी है, प्रार्थना करनी है। हर बच्चे के लिए अलग से आपको करने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि अब आपको कुछ भी पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे डाउट आपके क्लियर होंगे, ठीक है ना। तो यहां पे पहले उपाय की हमने बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं रवि के पुष्य योग के लिए, आपके बच्चों के लिए अपने दूसरे उपाय के लिए जो आपके बच्चों को और भी ज्यादा बुद्धिमान बना सकता है। बहुत ही नियम से सुनने की कोशिश करिएगा जो बताऊंगा, है ना। देखो ये उपाय किसके लिए है, जैसे मान लीजिए कि बच्चे के दिमाग के लिए तो है ही, साथ ही साथ अगर आपका बच्चा आपकी बात बिल्कुल नहीं सुन रहा है, परेशान करके रख दिया है, तो आप इस उपाय को करेंगे। स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा पीला चंदन, फिर से वही काम करना है, पीला चंदन इस बार लेना है, एक छोटी सी कटोरी में लेकर के इसको डाल करके इसका बहुत ही गाढ़ा सा टाइट सा पेस्ट बनाओगे, है ना। बहुत पानी, कुछ लोग मैं देखता हूँ वो पानी जैसा बना देते हैं पेस्ट, नहीं, बहुत पानी मत मिलाया करो, ठीक है ना, पेस्ट बनाना। साथ ही साथ आपको काली मिर्च चाहिए होगी। अब यहीं पे सारा खेल स्टार्ट होता है। ये उपाय पूज्य गुरु जी की किताब के हैं, उनकी कथा के लिए पहले आपको बता दूं। आप ये उपाय किसके लिए कर रहे हो? अपने बच्चों के लिए कर रहे हो। मान लीजिए कि आपके बच्चे की उम्र मात्र 10 वर्ष है, तो आपको काली मिर्च कितनी लेनी है? 10 काली मिर्च। आपके बच्चे की उम्र मान लेते हैं 20 वर्ष है, तो काली मिर्च कितनी लोगे? 20। जितनी उम्र आपके बच्चे की उतनी काली मिर्च आपको लेनी है, खड़ी वाली, उसको पीसना नहीं है ना। ले लिया। फिर आपको सेम काम करना है, एक तांबे का लोटा लेना, उस तांबे के लोटे में जल भरेंगे और उसके बाद में पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। अब महादेव को मैंने आपको बताया है कि महादेव की जो सबसे प्रिय पुत्री हैं उनका नाम है माता अशोक सुंदरी, और यही स्थान है माता अशोक सुंदरी का। आपको मैंने दिखाया है पीला चंदन, उस पीले चंदन का लेपन पहले आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पे अच्छे तरीके से कर देना, जैसे मैंने कर दिया ना, देखो कितने अच्छे तरीके से आपको भी लेपन करना। अब स्टार्ट होता है खेल यहाँ पे। जितने भी काली मिर्च आपने लिए हैं अपने बच्चे की उम्र के बराबर, है ना, उतनी काली मिर्च आपको एक एक करके नहीं, एक ही बार में इसी पीले चंदन के ऊपर उस काली मिर्च को रख देना। अपने बच्चे का नाम और गोत्र बोल के महादेव से विनती करना, प्रार्थना करना, हे शिव शंभू, हमारा बच्चा गलत संगति में चला गया है, गलत दिशा में चला गया है, आप इसे सुधार दें, आप इसे सही दिशा में लाएं, ताकि हमारा परिवार और हम सब सही तरीके से रहें और सुख शांति हमारे घर में हमेशा निवास करें। ऐसे प्रार्थना करके फेस रखेंगे उत्तर दिशा, नॉर्थ डायरेक्शन, और एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करते हुए समर्पित करेंगे। और यही जल बहता हुआ इसी काली मिर्च और लाल, सॉरी, पीले चंदन से होता हुआ नीचे गिरेगा। इस जल को रोक करके इसे लेके आप अपने घर जाएंगे। पूरे कमरे में जितने भी रूम्स हों घर में आपके, सभी कमरों में छिड़काव कर देना, बस, और कुछ भी नहीं करना, ठीक है ना।
करके देखिएगा, आसान सा उपाय था। तो दो उपाय की हमने बात कर ली है। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ। और आपको छोटी सी बात बता दूं, अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आती हो, मेरी वीडियोस पसंद आती हो, तो subscribe के बगल में एक ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन हो सकते हैं और हमसे बहुत सारी बातें कर सकते हैं, चाहे तो फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या फिर व्हाट्सएप पे, ठीक है ना। चलो अब बात करते हैं तीसरे उपाय की। सबसे पहले बता दें, इस तीसरे उपाय के भी वही फायदे होंगे कि जो फायदे आपको अपने बच्चे के लिए चाहिए। कि हर एक माँ बाप ये सोचता है कि हमारा बच्चा क्या हो, पढ़ाई में बहुत अच्छा हो, जब वो परीक्षा देने के लिए जाए उस परीक्षा में सफल हो, अच्छे नंबर आए, उसी के लिए इस उपाय को करना है। समझिएगा, यहाँ पे आप सभी को दिख रहा होगा बेलपत्र, तो आपको मात्र एक बेलपत्र लेनी है, इससे ज्यादा मत लेना, सिर्फ और सिर्फ एक बेलपत्र लेंगे। बेलपत्र लेने के बाद में आपको शहद लेना है, फिर से बोल रहा हूं, आपको क्या लेना है, शहद। और शहद की मात्रा थोड़ी ज्यादा होगी, एक चम्मच पूरा भर करके तो आपको लेना ही लेना है, ठीक है ना। शहद ले लिया और एक बेलपत्र ले लिया। इन सभी के साथ में एक तांबे का लोटा लेना अपने घर से, जो कि जल भरेंगे और पहुंच जाएंगे महादेव के शिवलिंग के पास में। उससे पहले एक छोटा सा काम और कर दो, जल्दी से करेंगे वीडियो को लाइक, मेरे जितने भी भाई बहन आवाज पहली बार सुन रहे हैं जल्दी से चैनल को subscribe करिएगा, है ना। देखो, आपको मैंने एक बेलपत्र दिखाया, आपको मैंने शहद दिखाया, तांबे के लोटे में जल दिखाया। फिर से वही काम करना है, जो आपके पास में बेलपत्र है उस एक बेलपत्र को पहले माता अशोक सुंदरी के स्थान पे आपको इस तरीके से चढ़ा देनी, ठीक है ना। चढ़ा दिया। अब चढ़ाने के बाद में जो आपके पास में एक चम्मच शहद है ना, उस एक चम्मच शहद को कुंदकेश्वर महादेव के नाम से बेलपत्र का जो बड़ा वाला पत्ता होता है उसी पत्ते के ऊपर उस शहद को गिरा देंगे, ठीक है ना। गिराने के बाद में विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे। अब इतना सब कुछ करने के बाद में, एक मिनट एक मिनट, इतना सब कुछ करने के बाद में जो आपने यहाँ पे शहद चढ़ाया है उस शहद को वहां से निकाल लेंगे बेलपत्र के ऊपर से, और उसी शहद का लेपन महादेव के शिवलिंग के ऊपर अपने बच्चों का नाम और गोत्र बोल करके आपको करना है, ठीक है ना। इतना करने के बाद में फिर आपको जो मैंने एक लोटा दिखाया है जल, उसमें भर करके एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करिएगा। यकीन मानिए, अगर इस उपाय को आपने बहुत ही सच्ची श्रद्धा विश्वास के साथ कर लिया तो आपके बच्चे का जो माइंड होगा, दिमाग होगा, गुस्से करने की जो हैबिट होगी आपके बच्चों की, वो हमेशा के लिए खत्म जरूर हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोगों ने बात कर ली है अपने तीन उपाय की। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के सबसे आखिरी बहुत ही छोटे, और ये भी आपको पान के पत्ते से ही करना है। ये उपाय मैं क्यों बता रहा हूँ पता है, मेरे पास एक बहन है, उन्होंने नाम नहीं लूंगा, उन्होंने मुझे मैसेज किया, भैया बच्चा हमारा हमसे दूर रहता है, वो घर आने को तैयार नहीं होता, उसका मन घर पे नहीं लगता, वो हमसे बातें भी नहीं करता, वो गलत दिशा में चला गया है, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी पत्नी की सुनता है, अपने दोस्तों की सुनता है और हम लोगों की नहीं सुनता, हम सबको अकेला छोड़ दिया। तो अगर आपको भी अपने बच्चों से रिलेशन स्ट्रांग करने हैं, मजबूत करने हैं, ताकि बच्चा आपकी इज्जत करे, आपकी रिस्पेक्ट करे, तो आप इस उपाय को करेंगे, ठीक है ना। समझने की कोशिश करेंगे। आपको फिर से लेना है एक पान का पत्ता, है ना। इस पान के पत्ते के ऊपर इस बार हमको दो बिंदी लगानी है। कितनी बिंदी? दो बिंदी। अब वो दो बिंदियां किसके नाम की लगाओगे?
देखो, आपको जो सबसे पहली बिंदी लगानी है वो आपको लगानी होगी भगवान शंकर के नाम की, शिव के नाम की। पहली बिंदी भगवान शिव के नाम की, और दूसरी जो बिंदी लगाओगे लाल चंदन से, वो लगाएंगे अपने बच्चे का नाम और गोत्र बोल करके, जिस बच्चे से आपको अपने रिलेशन को मजबूत करना है, स्ट्रांग करना, ठीक है ना, उसी बच्चे का नाम और गोत्र बोल करके आपको ऐसे दूसरी बिंदी लगानी है। लगाने के बाद में आपको इसको लेकर के चले जाना है महादेव के शिवलिंग में। अब इस उपाय को घर पर नहीं कर सकते आप, कभी भी जाओ सुबह से लेकर के शाम तक के टाइम पे, लेकिन महादेव के मंदिर में जाएंगे, शिवलिंग के पास भी नहीं जाएंगे, मंदिर के पीछे ले जाकर के उस एक पान के पत्ते को चुपचाप वहां पर छोड़ करके और फिर आप आकर के महादेव से विनती करेंगे, प्रार्थना करेंगे, जल वगैरह जो भी आपको समर्पित करना हो चढ़ा करके फिर आप अपने घर की तरफ जा सकते हैं। रवि का पुष्य योग ये आपके पास में आखिरी मौका है इस वर्ष करने का, तो जरूर करिएगा, जिससे आपकी जो बच्चों की हैबिट हो, गलत आदतें हो, वो सुधर जाएं, ठीक है ना। कोशिश की है अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। फिर से कहूंगा, अगर आपको मुझसे बातें करनी है फोन पे, वीडियो कॉल पे, नीचे सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन का बटन है, उस पर क्लिक करके आप हमसे फोन पे भी बातें कर सकते हैं, वीडियो कॉल पे भी बातें बहुत सारी कर सकते हैं, ठीक है ना। बाकी कुछ पूछना है नीचे कमेंट सेक्शन में पूछें, और मेरे जितने भाई बहन आवाज पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को जरूर subscribe करिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।